SWAGATAM दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे जब venus यानी कि Shukra आपके कुंडली के पहले स्थान पे आता है तो वो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों venus हमारी कुंडली में एक शुभ प्लैनेट होता है और venus हमारी कुंडली में रिप्रेजेंट करता है ब्यूटी को, पैशन को, art को। तो दोस्तों पहले तो venus रिप्रेजेंट करता है आपके गुड लुक को, आपके पर्सनालिटी को, आपके इनर पर्सनालिटी को करता है venus रिप्रेजेंट। साथ ही venus रिप्रेजेंट करता है आपके art को, आपके टैलेंट को, आपके पैशन को, जो आप समाज में, सोसाइटी में दिखा सकें, ऐसी चीज़ों को venus करता है रिप्रेजेंट। साथ ही venus रिप्रेजेंट करता है आपके कंफर्ट को, आपके लग्जरी को। आप जिस चीज़ से कंफर्टेबल हैं, जहाँ पे आप खुश हैं, हैप्पी हैं, आप समाज की जो भी मटेरियलिस्टिक चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं, ऐसे चीज़ों को venus कर, करता है represent. Luxury car, luxury home, hi fi lifestyle, इस चीज़ों को venus करता है रिप्रेजेंट। साथ ही venus रिप्रेजेंट करता है all sort of materialistic thing को, और venus रिप्रेजेंट करता है आपके सेक्सुअल लाइफ को, क्योंकि venus से हम देखते हैं कि आप कितने सेक्सुअल है, कितने नहीं है। साथ ही venus आपको ये भी रिप्रेजेंट करता है कि आप सेक्सुअली कितने एक्टिव हो, आप कितने passionate हो, आप कितने रोमांटिक हो, आपका रोमांस, सारी चीज़ें हम venus से देखते हैं। दोस्तों पहला स्थान रिप्रेजेंट करता है आपकी अंतरात्मा को, आपके फिजिकल अपीयरेंस को, आप किस तरह से समाज में, सोसाइटी में अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं, उसे पहला स्थान रिप्रेजेंट करता है। आपके लुक को, आपके फिजिकल फीचर को, या आपके अंदर की आत्मा को, आप मेंटली क्या सोचते हो, क्या समझते हो, आपका क्या ओपिनियन है, ये सब चीज़ें हम पहले स्थान से देखते हैं। आपका फिजिकल स्ट्रेंथ, आपका फिजिकल अपीयरेंस, और किस तरह से आप जब बात करते हैं तो लोग आपके बारे में क्या परसेप्शन बनाते हैं, वो भी हम पहले स्थान से देखते हैं। दोस्तों जब पहला स्थान पे ब्यूटी का प्लैनेट यानी venus जब रिप्रेजेंट होता है, अच्छी पोजीशन पे होता है, एग्जॉल्टेड होता है या अपने साइन में होता है, तो ऐसे जातक काफ़ी गुड लुकिंग होते हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल या हैंडसम होते हैं। ये अपने आप को एक अच्छे से गुड लुक में या अपने आप को इस तरह से से करते हैं रिप्रेजेंट सामने वाले को कि सामने वाला उनकी तरफ आकर्षित होता है, अट्रैक्ट होता है। इनकी पर्सनालिटी काफ़ी प्लेजेंट होती है, इनका वे ऑफ स्पीकिंग काफ़ी प्लेजेंट होता है। ये जो भी चीज़ें करते हैं ऐसे करते हैं कि सामने वाला इनसे इम्प्रेस हो जाए और इनकी तरह से ही या इनकी तारीफ़ करे। साथ ही दोस्तों ये भी देखा गया है कि अगर venus आपके पहले स्थान पर डेलिबरेटेड है या ख़राब पोजीशन पे है तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी पर्सनालिटी अच्छी नहीं होगी, ख़राब नहीं हो, ख़राब होगी, लेकिन आप अपने आप पे इतना ध्यान नहीं देंगे।
और वो बात अलग है कि लोग आपसे अट्रैक्ट होंगे, आपको फर्स्ट टाइम में एटलीस्ट फर्स्ट विजिट में आपको पसंद करेंगे, लेकिन आप अपने आप पे इतना ध्यान देते नहीं हैं। लेकिन अगर आपका Venus एक्सल्टेड है, अच्छी पोजीशन पे है, तो ऐसे जातक की एक करिश्मेटिक पर्सनालिटी होती है, एक काफ़ी passionate personality होती है और ये लोग बहुत सॉफ्ट स्पोकन होते हैं, बात करने में बहुत स्मार्ट होते हैं और उनका लुक भले वो अच्छे ना दिखते हों, लेकिन अपने आप को इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं कि लोग उनको देख के इम्प्रेस हो जाते हैं। दोस्तों, जब Venus आपके कुंडली के पहले स्थान पे आता है तो आपके अंदर एक आर्टिस्टिक टैलेंट लाता है, एक पैशन लाता है, या आप कह सकते हैं कि Venus चीज़ें ऐसी चीज़ें करता है जिससे लोग आपको देख के आकर्षित हो या जो आपके बारे में लोग तारीफ़ करें। तो इस चीज़ करने के लिए Venus अपने आप को इतना बेस्ट पर्सनालिटी में कन्वर्ट कर देता है और उस कन्वर्ट करने के लिए उस पर्सनालिटी के अंदर आपके अंदर एक आर्टिस्टिक टैलेंट होना चाहिए। तो ऐसा देखा गया है कि दोस्तों, जब Venus आपके कुंडली के पहले स्थान पे आता है तो ऐसे जातक नॉर्मली ऐसा profession चूज़ करते हैं जहाँ पे वो लोगों के सामने दिखे और लोग उनकी तारीफ़ करें, जैसे कि कोई आर्टिस्ट हो गया या कोई मॉडल हो गया या कोई डांसर हो गया या कोई मूवी में काम करने वाला हो गया। ऐसे भी ऐसे कोई भी तरह के profession जहाँ पे आप अपीयर करते हो अपने आप को in front of the society, समाज के सामने, और आपको वहाँ से मिलता है वाहवाही, आपको लोग करते हैं अप्रिशिएट, इस तरह के profession को ये चूज़ करते हैं। दोस्तों, जब Venus आपकी कुंडली के पहले स्थान पे होता है तो ऐसे जातक की क्वालिटी ऐसी होती है कि ये हमेशा जब लोगों से बात करते हैं तो उनको प्लीज़ करने की कोशिश करते हैं, यानी कि वो इस तरह से बात करेंगे कि आप सामने वाला व्यक्ति उनसे काफ़ी इम्प्रेस हो जाएगा और उनकी तारीफ़ करेगा। क्योंकि दोस्तों Venus में जो पहले स्थान पर होता है तो ऐसे जातक हमेशा ही एक अटेंशन सीकर होते हैं, इन्हें हमेशा लोगों से अटेंशन चाहिए होता है। अब अगर आपको किसी से अटेंशन लेना है तो आपको उनकी तारीफ़ भी करनी पड़ेगी या उनके बारे में ऐसा कहेंगे कि सामने से वो भी आपकी तारीफ़ करे या आपके बारे में अच्छा कहे। तो ऐसे जातक हमेशा देखा गया है कि काफ़ी अटेंशन सीकर होते हैं, ये हमेशा लोगों की तारीफ़ करते हैं और इन रिस्पॉन्स हो चाहते हैं कि लोग इनकी तारीफ़ करें। तो दोस्तों, ऐसे जातक हमेशा ही एक प्लेजेंट कह सकते हैं आप, प्लेजेंट नेचर के होते हैं, अच्छे नेचर के व्यक्ति होते हैं। तो वहीं अगर आपका Venus डेलिबरेटेड है या वीक है या ख़राब पोजीशन पे है, तो जब इस तरह का Venus पहले स्थान पे बैठता है वीक होके डेलिबरेट होके, तो ऐसे जातक अपने पर्सनालिटी पे कोई ध्यान नहीं देते। ऐसा लगेगा कि आपको नॉर्मल कोई बंदा सो के उठ के आ गया है, ऐसा लगेगा नहाता धोता नहीं है। मतलब उनके अंदर वो पर्सनालिटी तो होगी अट्रैक्टिव, बट वो अपने लुक को कैरी नहीं करते, जैसे भी उठे उठे चले आए, अपने आप पे ध्यान इतना ध्यान नहीं देते और ना कि दूसरों पे ध्यान देते हैं, तो वो अपने में ही रहने वाले व्यक्ति होते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा जब Venus आपकी कुंडली के पहले स्थान पे होता है तो आप एक अटेंशन सीकर होते हैं और आप चाहते हैं कि आपको लोग इन रिटर्न कुछ ना कुछ दे। तो ऐसे जाता है एक तरह से बहुत अच्छे एनिमल लवर होते हैं या पेट लवर होते हैं। ये अपने साथ हमेशा अपने पेट्स रखते हैं, क्योंकि पेट्स भी इस तरह से होते हैं कि जब आप उनको प्यार करोगे तो आपको रिस्पॉन्स में वो प्यार करते हैं। इसी तरह ये लोग भी होते हैं कि अगर वो पेट को रख रहे हैं तो because of their need, because वो चाहते हैं कि पेट भी उनको प्यार करे। तो ये व्यक्ति काफ़ी अटेंशन सीकर होते हैं और साथ में ये एक बहुत ही अच्छे पेट लवर होते हैं। अपने पेट को या अपने डॉग्स को बहुत अच्छे से रखते हैं, बहुत पैम्पर करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। तो इनमें ये अच्छी क्वालिटी होती है कि ये बहुत सॉफ्ट स्पोकन होते हैं और एक अच्छे ह्यूमन भी होते हैं। दोस्तों, जब Venus आपकी कुंडली के पहले स्थान पर बैठता है तो उसकी सातवीं दृष्टि सातवें स्थान पर पड़ती है और Venus की खाली एक ही दृष्टि होती है, वो सातवीं दृष्टि होती है। तो जब सातवें स्थान पर Venus की दृष्टि पड़ती है तो सातवां स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके लाइफ पार्टनर को या आपके किसी भी पार्टनरशिप फर्म को या बिजनेस को। तो दोस्तों, ऐसा देखा गया है अगर आपका बिजनेस अच्छी पोजीशन पे है, एग्जॉल्टेड है, गुड अच्छे इसमें है, दोस्तों इनके लाइफ पार्टनर भी उनकी तरह ही काफ़ी गुड लुकिंग होते हैं, स्मार्ट होते हैं, हैंडसम होते हैं और वो भी अपनी पर्सनालिटी को अच्छे से कैरी करते हैं। साथ ही दोस्तों ये भी देखा गया है कि Venus आपके अंदर एक सेक्सुअल डिज़ायर, पैशन लाता है। तो ऐसे जातक जिनकी कुंडली में Venus पहले स्थान पे होता है तो उनके लाइफ पार्टनर काफ़ी passionate होते हैं, काफ़ी इनके बीच में जो रोमांस होता है वो काफ़ी डिज़ायर काफ़ी स्ट्रांग होती है। इनकी जो रोमांस करने की जो कह सकते हैं आप जो इच्छा होती है काफ़ी हाई होती है। ये लोग सेक्सुअली काफ़ी हाईली सेक्सुअल होते हैं और इनका जो रोमांस और लव होता है वो काफ़ी passionate होता है। दोस्तों, जब Venus आपकी कुंडली के पहले स्थान पर बैठता है तो उसकी सातवीं दृष्टि सातवें स्थान पर पड़ती है और सातवां स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके लीगल पार्टनरशिप को, बिजनेस को। तो दोस्तों, ऐसे जातक अपने लाइफ में अच्छा लीगल पार्टनरशिप बिजनेस कर सकते हैं क्योंकि इनके अंदर एक क्वालिटी होती है जो कि लोगों को अप्रिशिएट करने की, और जब ये पार्टनरशिप करते हैं तो आप हमेशा चाहते हैं कि अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखें और इन रिटर्न इनके पार्टनर भी इनको खुश रखते हैं because ये अपने पार्टनर के बारे में कभी निगेटिव नहीं बोलते। तो इसके कारण इनके अंदर पार्टनरशिप वाली क्वालिटी होती है। साथ ही दोस्तों, इन्हें ऐसा बिजनेस करना चाहिए जो इनकी पर्सनालिटी को सूट करता है। तो नॉर्मली ये लोग ऐसा बिजनेस करते हैं जहाँ पे ये अपीयर हो सके पब्लिक के अंदर, जैसे कि कॉस्मेटिक का बिजनेस या ब्यूटी बिजनेस हो गया, जैसे modelling का बिजनेस हो गया या या फैशन डिज़ाइनिंग आप कह सकते हैं। इस तरह की चीज़ें जहाँ पे ये समाज में अपीयर होते हैं या सोसाइटी में अपीयर होते हैं और लोग उनकी तारीफ़ करते हैं। तो इस तरह के बिजनेस जहाँ पे publicly you have to appear, वो वहाँ पे अच्छा करते हैं और सक्सेसफुल होते हैं। दोस्तों, ये था मेरा analysis Venus in first house. अगर आपको ये video पसंद आया है तो लाइक कीजिए, comment कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। धन्यवाद।